Hello guys, आज के इस वीडियो में आप जानने वाले हो पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियों के बारे में, साथ ही इनसे संबंधित 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को भी जानने वाले हो। वीडियो को शुरू करने से पहले गाइज मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मैं बताना चाहूँगा कि आपने अगर इस वीडियो को पूरा देख लिया, यकीन मेरा मानिए आप दोबारा इस चैनल से वीडियो देखना चाहेंगे। तो चलिए आज के इस सेशन को हम लोग शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन है गाइज कि पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन करें। सबसे पहले गाइज किसी भी क्वेश्चन में हमें परिचय बनना पड़ता है। मेरे बताए गए तरीके को आप अगर फॉलो करते हैं गाइज तो आपके काफ़ी अच्छे मार्क्स आएंगे। मैंने इसी तरह से लिख के सभी सेमेस्टर में गाइज 70 प्लस मार्क्स लाए और मैं अपने अनुभव को आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को जानते हैं बिल्कुल आसान शब्दों में। आंसर लिखना है गाइज परिचय। पल्लव वंश के संस्थापक सिंह विष्णु को माना जाता है, जिन्होंने 575 ईस्वी में अपने साम्राज्य दक्षिण पूर्वी भारत में स्थापित किया था, जिसकी राजधानी कांचीपुरम थी। पल्लव की स्थापत्य कला में मंदिर निर्माण के क्षेत्रों में महत्वपूर्ण योगदान मानी जाती है, जिसमें सबसे प्रसिद्ध महाबलीपुरम के रथ मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण पल्लव वंश के सबसे शक्तिशाली राजा नरसिंह वर्मन प्रथम ने कराया था। यानी कि गाय जो पल्लव वंश था उसकी स्थापना श्री विष्णु ने किया था। यह जो साम्राज्य है वह दक्षिण भारत में स्थित है, जिसकी राजधानी कांचीपुरम को मानी जाती है। पल्लव जो है गाइज वह बेसिकली स्थापत्य कला में मंदिर निर्माण में काफ़ी प्रसिद्ध है। इन्होंने काफ़ी ऐसे मंदिर का निर्माण किया है जो काफ़ी सुंदर है। वैसा मंदिर इससे पहले कभी निर्माण नहीं हुआ था। नेक्स्ट पॉइंट बनाने हैं गाइज कि पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियां। हमें क्वेश्चन में पूछा गया है कि पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियों का वर्णन करें। गाइज आपके अच्छे मार्क्स इस तरह से आएंगे कि आपको जो क्वेश्चन पूछा जाए उसी प्रकार से आपको हेडिंग बनाना है, पॉइंट बनाने हैं, तभी आपको अच्छे मार्क्स आएंगे। सेकेंड पॉइंट आपको क्या बनाने हैं कि पल्लवों की सांस्कृतिक उपलब्धियां। पल्लवों ने दक्षिण भारत के सांस्कृतिक विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। उनका शासनकाल में वास्तुकला के क्षेत्रों में मंदिर निर्माण के लिए प्रसिद्ध है। उन्होंने तमिल एवं संस्कृत साहित्य के विकास में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। यानी कि गए जो पल्लव था दक्षिण भारत में सांस्कृतिक विकास बहुत ही तेज़ी से किया। इनका जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा है वह मंदिर निर्माण में रहा है। इन्होंने काफ़ी प्रसिद्ध प्रसिद्ध मंदिरों का निर्माण कराया है। तमिल साहित्य का विकास बहुत ही तेज़ी से हुआ।
नेक्स्ट पॉइंट बनाने हैं गाइज, वो है मंदिर निर्माण कला। पल्लवों की वास्तुकला में मंदिर निर्माण को प्रमुख स्थान दिया गया था। इस काल में चट्टानों को काटकर गुफा और मंदिर का निर्माण किया गया था। रथ मंदिर का निर्माण पल्लवों का ही महत्वपूर्ण देन है। इसके अंतर्गत महाबलीपुरम में पांच रथ मंदिरों का निर्माण किया गया था। यह रथ मंदिर शिव भगवान को समर्पित था। पल्लव काल में मंदिर चार शैलियों के आधार पर बनाया गया है। यानी कि गाइस जो पल्लव वंश था उनका जो सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहा है वो मंदिर निर्माण कला में रहा है। इन्होंने कई मंदिरों को चट्टानों को काट कर बनाया है। महाबलीपुरम में एक मंदिर है गाइज, वहाँ पर पांच रथ मंदिरों का निर्माण कराया गया है जो काफ़ी प्रसिद्ध मंदिर है। यह रथ मंदिर शिव भगवान से संबंधित है। नेक्स्ट पॉइंट जो है गाइज वो है महेंद्र शैली। महेंद्र शैली 610 से 640 ईस्वी के बीच मानी जाती है। पल्लव राजा महेंद्र वर्मन के समय वास्तुकला में मंडप का निर्माण प्रारंभ हुआ। यह मंडप वास्तुकला को ठोस चट्टानों को काटकर बनाए गए थे। यानी जो इन लोग का प्रथम शैली था गाइज महेंद्र शैली था। जो पहले यहाँ शासक आते थे वो अपने नाम पर अपने शैली को रख देते थे, इसीलिए महेंद्र शैली इसका नाम पड़ा। इसके जो शासक थे वो थे महेंद्र वर्मन, जो 610 से 640 ईसा के बीच महेंद्र शैली का प्रयोग किया गया था मंदिरों का निर्माण करने के लिए। नेक्स्ट जो इन लोग का शैली था गाइज वो था मामल्ल शैली। मामल्ल शैली 640 से 674 ईस्वी के बीच मानी जाती है। इस समय के पल्लव राजा नरसिंह वर्मन थे, जिन्होंने मामलपुर यानी महाबलीपुरम नगर बसाया था। उसी नगर में महाबलीपुरम नामक रथ मंदिर का निर्माण कराया था, जो पल्लवों के लिए प्रसिद्ध मंदिर मानी जाती है। इन्होंने रथ तथा मंडप दोनों प्रकार के मंदिर का निर्माण करवाया था। यानी जो इन लोग का दूसरा शैली था गाइज वो था मामल्ल शैली। मामल्ल शैली की जो शुरुआत हुई थी 640 से 674 ईस्वी के बीच हुई थी। इसका जो निर्माण किया था मामल्ल शैली का वो नरसिंह वर्मन था। महाबलीपुरम में इन्होंने एक नगर बसाया था, साथ ही वहाँ पर एक महाबलीपुरम नामक रथ मंदिर का निर्माण करवाया था, जो काफ़ी फेमस मंदिर है गाइज। नेक्स्ट जो है गाइज वो है राजसिंह शैली। राजसिंह शैली 674 से 800 ईस्वी तक मानी जाती है। पल्लव राजा नरसिंह वर्मन द्वितीय ने राजसिंह शैली आरंभ की थी। इस शैली के अंतर्गत गुहा मंदिरों के स्थान पर पाषाणों तथा ईंटों की सहायता से मंदिर बनाए गए थे। इस शैली में मंदिर में सबसे प्रसिद्ध कांची का कैलाश मंदिर तथा महाबलीपुरम का सौर मंदिर है। यानी तीसरा जो शैली था गाइज वो राजसिंह शैली था। इस समय पल्लव शासक कौन थे? तो वो थे नरसिंह वर्मन द्वितीय। इन्होंने अलग शैली का प्रयोग करके मंदिरों का निर्माण किया था। नेक्स्ट जो शैली है गाइज पल्लवों का वो है अपराजित शैली या नंदीवर्मन शैली। अपराजित या नंदीवर्मन शैली आठ सौ उन्नासी से आठ सौ संतानवे ईस्वी तक मानी जाती है। यह पल्लव काल के अंतिम चरण की शैली है। इस शैली में तंजोर का राज मंदिर बनाया गया है। इस समय दक्षिण भारत में एक नई शैली की शुरुआत हुई जिन्हें द्रविड़ शैली कहा गया है। यानी गाइज जो इन लोग पल्लवों की जो अंतिम शैली थी वो थी अपराजित शैली या नंदीवर्मन शैली। इसका जो काल माना गया है गाइज वो है आठ सौ उन्नासी से आठ सौ संतानवे तक। यह जो शैली था पल्लवों का अंतिम शैली था। इस शैली से जो है तंजोर में एक राज मंदिर का निर्माण किया गया है। उसके बाद है गाइज की शिक्षा एवं साहित्य विकास। पल्लवों के काल में साहित्य के क्षेत्र में भी काफ़ी प्रगति देखने को मिलती है। पल्लव शासकों द्वारा संस्कृत और तमिल दोनों भाषाओं के साहित्य की उन्नति का काल माना जाता है। पल्लवों का जो काल था गाइज साहित्य के क्षेत्रों में भी प्रगति देखने को मिला है। पल्लव शासक जो था वो संस्कृत और तमिल दोनों भाषाओं के साहित्य को उन्नति करने में महत्वपूर्ण योगदान निभाई है। पल्लव शासक के बारे में कहा जाता है कि ये लोग शिक्षा एवं साहित्य में काफ़ी रुचि रखते थे। इस समय कुछ पल्लव शासक उच्च कोटि के विद्वान थे। ये लोग अधिकतर संस्कृत भाषा का प्रयोग करते थे तथा उनके दरबार में प्रसिद्ध विद्वान एवं कवि भी रहते थे। पल्लवों की राजधानी कांची शिक्षा का प्रमुख केंद्र था। यहाँ एक संस्कृत महाविद्यालय भी था। यानी गए जो पल्लव था उन्हें शिक्षा के क्षेत्रों में काफ़ी रुचि था। जितने भी पल्लव शासक थे अधिकतर विद्वान थे, उच्च कोटि के विद्वान माने जाते हैं। उनके पास बहुत अधिक ज्ञान था। बहुत पल्लव शासकों के अधिकांश लेख विशुद्ध संस्कृत में लिखे गए हैं। संस्कृत के साथ साथ इस समय तमिल भाषा के भी विकास हुआ। शैव तथा वैष्णव संतों द्वारा तमिल भाषा एवं साहित्य का प्रचार प्रसार हुआ। नेक्स्ट जो पॉइंट बनाने हैं गाइज वो है धार्मिक जीवन। सबसे पहले भक्ति आंदोलन का आरंभ पल्लव तथा चोल राजाओं के संरक्षण में चलाया गया। ये लोग मुख्य रूप से शिव तथा विष्णु को मानते थे। पल्लव राजाओं का शासनकाल दक्षिण भारत के इतिहास में ब्राह्मण धर्म की उन्नति का काल माना जाता है। इस काल के प्रारंभ में ब्राह्मण धर्म के साथ साथ बौद्ध तथा जैन धर्म भी तमिल प्रदेशों में लोकप्रिय थे।
पल्लव शासक ब्राह्मण होते हुए भी जैन तथा बौद्ध धर्म के साथ सहिष्णुता का व्यवहार दिखाई देती है। उन्होंने अपने राज्य में जैनियों अथवा बौद्धों के ऊपर किसी भी प्रकार से अत्याचार नहीं किया था। यानी कि गाय जो पल्लव शासक था मुख्य रूप से शिव तथा विष्णु भगवान को मानने वाला था। दक्षिण भारत में ब्राह्मण धर्म की जो उन्नति हुई इस काल में सबसे अधिक हुई। साथ ही यहाँ पर बौद्ध तथा जैन धर्म भी थे। पल्लव शासक ब्राह्मण थे, फिर भी उन्होंने बौद्ध धर्म के प्रति किसी भी प्रकार का अत्याचार नहीं किया था और ना ही किसी भी प्रकार से उनके प्रति भेदभाव करता था। उनके साथ सहिष्णुता का व्यवहार करता था, यानी उदारपूर्ण व्यवहार करता था। नेक्स्ट है गाइज, वो है पल्लव नरेश। पल्लव नरेश नरसिंह वर्मन प्रथम के समय चीनी यात्री हैनसांग कांची में कुछ समय ठहरा था। उसके अनुसार यहाँ सौ से अधिक बौद्ध विहार थे, जिनमें दस हजार बौद्ध भिक्षु रहते थे। उन्हें राज्य की तरफ से सारी सुविधाएं दी गई थी, लेकिन धीरे धीरे समाज में शैव तथा वैष्णव धर्मों का महत्व बढ़ते गया। यानी गाइज पल्लव नरेश जो है नरसिंह वर्मन के समय चीनी यात्री हैनसांग भारत आया था और उनके राजधानी कांची में ठहरा हुआ था। उन्होंने देखा कि बौद्ध धर्म के कई भवन यानी जहां बौद्ध भिक्षु रहते थे उनका निर्माण कराया गया था पल्लव द्वारा। इन्होंने यह देखा कि पल्लवों ने बौद्ध धर्म या जैन धर्म के प्रति किसी भी प्रकार का अत्याचार नहीं किया था। यह सभी धर्मों को सम्मान मानते थे। सभी लोगों को अपने अनुसार स्वतंत्र रूप से अपने धर्म मानने की आज़ादी दी गई थी, जिसके कारण पल्लवों का इन्होंने धार्मिक के क्षेत्रों में प्रशंसा की है। उसके बाद है गाइज, जिसके कारण बौद्ध तथा जैन धर्मों के लोग भी अपना धर्म त्याग कर एवं वैष्णव धर्म को ग्रहण कर लिया। इस प्रकार तमिल देश से जैन एवं बौद्ध धर्म का विलोप हो गया। यानी गाइज जो पल्लव राजा थे, पल्लव शासक थे, उन्होंने ना ही बौद्ध पर और ना ही जैनियों पर किसी भी प्रकार की अत्याचार किया, लेकिन यहाँ पर शैव और वैष्णव का महत्व इतना अधिक बढ़ गया कि धीरे धीरे जो बौद्ध धर्म के लोग थे या जैन धर्म के लोग थे उन्होंने अपने धर्म को त्याग दिया और ये लोग भी वैष्णव तथा शैव के भक्त हो गए। उसके बाद गाइज नेक्स्ट पॉइंट बनाने हैं सामाजिक जीवन। पल्लव समाज आर्य सांस्कृतिक पर आधारित था। पल्लवों के अनुसार समाज वर्ण तथा जाति व्यवस्था पर आधारित था, जिसमें ब्राह्मणों एवं विद्वानों के प्रति राज्य की ओर से विशेष सुविधा दिया जाता था। उन्हें दान में भूमि और गांव प्राप्त होते थे। यानी गाइज इस समय भी सामाजिक जीवन में अगर हम देखें तो यहाँ पर भी वर्ण और जाति व्यवस्था के बारे में पता चलता है। यहाँ भी जाति व्यवस्था थी, जिनमें से जो यहाँ ब्राह्मण और विद्वान था उनके प्रति विशेष अधिकार दी जाती थी, उन्हें विशेष सुविधा दिया जाता था।
राजाओं द्वारा उन्हें कुछ गांव तथा कुछ भूमि भी दान में दे देते थे। उसके बाद है गाइस, पल्लव राजा रूढ़िवाद हिंदू थे और शिव और विष्णु की पूजा करते थे। हालांकि अन्य सभी धर्मों के प्रति भी सहिष्णु थे। प्रत्येक वर्ग या जाति के लिए अलग अलग नियम था। समाज में एक दूसरे जाति के साथ विवाह करना मना था। संपत्ति पर पुरुषों का अधिकार था, लेकिन विधवाओं को भी कुछ हिस्सा मिलती थी। विधवा का विवाह दोबारा नहीं किया जाता था। यहाँ का जीवन कृषि पर आधारित थी तथा लोग व्यापार या उद्योग भी करते थे। यानी जो गाइज पल्लव राजा था वह रूढ़िवादी हिंदू थे, यानी वो लोग शिव और विष्णु को मानते थे, उनका पूजा करते थे। उनके लिए सबसे प्रसिद्ध शिव और विष्णु थे। हालांकि यहाँ पर धर्म के बारे में बताया गया है कि जो पल्लव शासक थे वो किसी भी धर्म के प्रति किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करता था। पल्लव समाज जो था गाइज, मुख्य रूप से यहाँ पर जो विधवाएं थी वह दोबारा विवाह नहीं कर सकती थी। यहाँ जो संपत्ति का अधिकार था वह पुरुषों का था। विधवा महिलाओं को कुछ संपत्ति दे दी जाती थी। इन लोगों का जो मुख्य व्यवसाय था जीवन का वो था कृषि। कृषि पर आधारित इनका जीवन था। कुछ लोग व्यापार भी करते थे। इस प्रकार से ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है गाइज। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जानने से पहले आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें गाइज, क्योंकि इस तरह से क्वेश्चन लिखने में आपको पता है कि काफ़ी मेहनत लगता है। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब मुझे अंदर से मोटिवेट करता है और मैं आप लोगों के लिए बेहतर से बेहतर क्वेश्चन लिख पाता हूँ। इसीलिए जितने भी लोग आते हो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आप लोगों में से कुछ ही लोग सब्सक्राइब करते हो। आप अगर चाहते हो कि इसी तरह से सेमेस्टर वन से सिक्स तक सभी क्वेश्चन कवर किया जाए तो जितने भी लोग आते हो गाइज कम से कम एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए हम लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को जानते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है गाइज कि पल्लव वंश के संस्थापक कौन थे? तो ये जो थे वो सिंह विष्णु थे। दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है गाइज कि पल्लव काल के दौरान निर्मित सात रथ मंदिर कहाँ स्थित है? तो महाबलीपुरम में है। तीसरा क्वेश्चन है गाइज कि पल्लवों की राजधानी कहाँ थी? जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया कांचीपुरम में थी। गाइज मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दस में अगर आप आठ क्वेश्चन सात क्वेश्चन कर लेते हो तो आपके काफ़ी अच्छे इंप्रेशन बन जाता है। जब मैं एग्जाम देता था गाइज, मैं ऑनेस्टली आप लोगों को बताता हूँ, दस में दस ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन करता था। साथ ही दस में दस, नौ में नौ, आठ से मेरा कभी भी कम नहीं गया गाइज। इसलिए मेरा उद्देश्य है कि आप लोगों को भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन साथ ही साथ करा दूं। चौथा क्वेश्चन है गाइस कि निम्नलिखित में से कौन सा संस्कृत विद्वान राजा श्री विष्णु के समय में प्रबुद्ध था? यानी कि कौन से जो लेखक यानी कौन से विद्वान या कवि हैं जो श्री विष्णु शासक के समय थे? तो भारवी थे, यह संस्कृत के विद्वान थे। पांचवा क्वेश्चन है कि भारत में वास्तुकला की द्रविड़ शैली की शुरुआत किसके साथ हुई? तो पल्लव राजा द्वारा द्रविड़ शैली की शुरुआत की गई थी। छठा है कि कांची का कैलाश मंदिर किसने बनवाया था? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय ने बनवाया था। सातवां क्वेश्चन है गाइज, महाबलीपुरम में रथ मंदिर का निर्माण किस पल्लव शासक के शासन के दौरान हुआ था? राइट आंसर है गाइज नरसिंह वर्मन प्रथम। आठवां क्वेश्चन है गाइज कि किस पल्लव राजा ने राज सिंह की उपाधि धारण की थी? तो इसका राइट आंसर होगा नरसिंह वर्मन द्वितीय ने। नौवां क्वेश्चन है गाइज कि पल्लव वंश के कौन सा राजा संस्कृत नाटक भी लिखा करते थे? तो इसका राइट आंसर है महेंद्र वर्मन प्रथम, यानी यह एक विद्वान भी थे। दसवां है कि महाबलीपुरम में पगोड़ा रथों का निर्माण किस वंश ने कराया था? तो पगोड़ा के लिए जो फेमस है गाइस पगोड़ा शैली, वो पल्लवों द्वारा बनाया गया था। उम्मीद करता हूँ गाइस कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। वीडियो को एंडिंग करने से पहले मैं आप लोगों को इम्पोर्टेंट बात बताना चाहूँगा। आपने अगर इस चैनल को फॉलो नहीं किया है तो चैनल है Sameer Research Centre, इसको फॉलो कर लें। साथ ही गाइज यहाँ पर आपको हिस्ट्री ऑनर्स, पॉलिटी ऑनर्स पढ़ाया जाएगा, उसके साथ हिस्ट्री जो है जेनरिक इलेक्टिव पढ़ाया जाएगा और पॉलिटिकल जेनरिक इलेक्टिव पढ़ाया जाएगा। यानी आप लोगों का यहाँ चार सब्जेक्ट कवर किए जाएंगे। साथ ही सेमेस्टर वन से सिक्स तक यहाँ पढ़ाया जाएगा। आप किसी भी सेमेस्टर में हो, इस चैनल को अगर फॉलो करोगे, यकीन मानिए मेरा, आपके बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे। साथ ही गाइज एक भाई था जिन्होंने बोला समीर सर अपना नंबर सेंड करो, तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा गाइज कि मैं आप लोगों को एक टारगेट दिया हूँ कि आप जितना जल्दी वन के सब्सक्राइबर पूरा करोगे, मैं आप लोगों को अपना एक व्हाट्सअप नंबर दूंगा जिसमें आप अपने क्वेश्चन को भेज सकते हैं। जिस क्वेश्चन पर अधिक लोग वीडियो बनाने कहेंगे उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। साथ ही आप लोगों की जो डाउट है, जो समस्या है, उसको सुना जाएगा। आज के लिए इतना ही गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।